Hello friends, welcome to my YouTube channel आज हम लोग designer sleeves बनाएंगे इस तरह से जैसे ये आपको mesh design दिख रहा है cross design दिख रहा है इस तरह का हम design जो है हम अपनी arms पे बनाएंगे जब वो बनेगा तो वो कुछ इस तरह से दिखाई देगा देखो कितना beautiful लग रहा है simple का simple और इसमें हमें कुछ और extra बाहर से लाना भी नहीं पड़ेगा तो देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं सबसे पहले एक plain कपड़ा लो plain कपड़े के उपर आपने इस तरह से ये डोरियां लगा रही है ये डोरियां आपने ज़्यादा मोटी नहीं बनानी पतली से बनानी है ठीक है तो इसको आप 11 cm पर या half of cm पर इस तरह डाइगनली आप अटाच करोगे तो क्यूंकि हम डाइगनली अटाच कर रहे हैं तो कहीं पर चोटी लगनी है फिर बड़ी बड़ी इस हिसाब से आप उसको कट उसे साब से करना कि कहां पर चोटी लगनी है कहां पर बड़ी लगनी है इस तरह से आपको इनको सेट करना है ये एक साइड होएगी ठीक है फिर इनको हमने स्टिच कर लेना देखो जब आप स्टिच करोगे तो आप एक ही साइड से स्टिच करोगे दोनों सा के लगाएंगे ताकि जो हमारा वो box बने वो one centimeter का हो ठीक है तो जिस direction में हमने पहले लगाए थी उसकी opposite direction से आपने start करनी है तो देखो जब हम इसको लगा लेंगे यहां पर भी आपने एक एक ही scene लगानी है तो इस तरह से आपके boxes ready हो जाएंगे यह कितना beautiful लग रहा है इस design को आप ना कमीज के bottom पर भी बना सकते हो तो अब देखिए यह जो पूरी इसकी width है वो है 4.5 और जो मुझे design चाहिए 4.5 है तो मैं क्या करती हूँ इसको center से मैं cut कर लोगी center से मैं cut इसलिए कर रही हूँ क्योंकि फिर यह दो पटियां बन जाएगी क्योंकि हमारी arms दो होती है तो यह दोनों arms पर लग जाएगी हमने मतलब की एक बार में ही prepare कर ली है दोनों arms की तो अलग लग करने की जुरूरत नहीं पड़ेगी तो यह काफी time saving process हो जाता है और इसके साथ साथ मतलब की easy हो जाता है कि दोनों को अलग लग prepare करने से अच्छा है कि आप single use को prepare कर लो फिर जब आपने center पे line लगा ली है तो अच्छे से मेजर करना इसको कि दोनों जो parts है वो equal होने चाहिए और फिर हम इसको center से cut करेंगे ठीक है इस तरह से आप पूरा time लेके measurement करना क्यूंकि एक बार cut हो गया तो फिर हम changes नहीं नहीं कर सकते तो that's why कि इसको पहले ही ध्यान से रख लो तो अब हम इसको center से cut कर लेंगे देखिए बड़े अराम से cut करना है क्योंकि यहाँ पर दो strips लगी हुई है ठीक है तो यह थोड़ा धीरे धीरे इसको cut करना है अगर आपने मेरी चानल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज करिए बहुत useful videos हैं बहुत different designs हैं जो कि इतने simple हैं और इतने stylish लगते हैं आपको बहुत सारे ideas मिलेंगे उसको बनाने का way मिलेगा तो यह आपको बहुत useful होगा so please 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 subscribe my channel like और share भी करिए तो इस तरह से हम जो है वो cutting कर लेंगे अब देखिए हमारी यह दो पटियां ready हो गई हैं तो इस तरह से हमने plain जो हमारा cloth है उसकी भी वैसे ही से measurement में पटियां काटनी है तो आप जो यह ready पटियां है इसको आप दूसरे जो की simple cloth है उसके उपर रखके आप वही measurement में आप cut कर सकते हो दोनों के लिए बनानी है आपने ठीक है और फिर इसको आप cut कर लेना यह basically हम लोग क्यों कर रहे हैं ताकि जो हमारा design है वो हमें fold ना करना पड़े यह पटियों से वो automatically fold हो जाएगा उसकी finishing बहुत अच्छी आएगी तो ए अब जैसे इसके उपर पट्टी रखी है इस तरह से ठीक है तो इसके size की होनी चाहिए ऐसे आपने यह दोनों ready कर लेनी है ठीक है अब हमने क्या करना है दिखिए जो यह plane पट्टी है इसको हम उल्टा रखेंगे सीधी पट्टी के उपर ठीक है जो plane पट्टी है वो उल्टी होएगी और जो cross वाली पट्टी है वो सीधी होएगी और इसकी चारो sides को आप stitch करोगे और तीन sides पे कर लेना एक side पे छोड़ देना ऐसे ही हमने दूसरे में भी ऐसे ही करना है कि तीन sides जो है दो बड़ी-बड़ी sides और कोई भी एक छोटी side को हमने stitch कर लेना है देखो पहले मैंने एक दिखाई है तो अब इसको यहाँ पे उपर stitch कर लेंगे ताकि उसमें कोई भी folds ना आए अब जैसे इसमें मैंने three sides से नहीं करी है one side पे करी है तो आप इस way में भी कर सकते हो one side पे करके बाकी जो इसकी दूसरी open side है वो हमने जो हमारी arm है उसके साथ attach कर लेनी है तो यह भी useful idea है half of inch आपने लेकर ना उसको stitch कर लेना है तो मैं आपको दिखाती हूँ कि वो कैसे करना है यह जो हमारी cross वाली पट्टी है यह जिसको हम strip कहते हैं इसको मैंने सीधा रखा हुआ है और यह हमारी arm है ठीक है पहले तो हम इसका center ले लेंगे center में आप press कर सकते हो प्रेस करने से क्या होता है line बन जाती है या फिर आप mark कर सकते हो मैं इसमें marking करूँगी तो इससे हमें थोड़ी सी notification सी हो जाती है कि यहां पर center है ऐसे ही हमने जो पट्टी ready करी है उसका भी center हम इसी तरह से लेंगे इसको चाहें तो आप press कर सकते हो या फिर आप मेरी तरह mark लगा सकते हो और फिर दोनों के centers को हम लोग match करेंगे इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं मैंने देखो पहले मैंने जैसे मैं arm attach कर रही हूं आपको वैसी करनी है नीचे वाला जो हमारा बाजू का कपड़ा है वो उल्टा है उसके उपर जो हम strip का कपड़ा रख रहे हैं वो भी उल्टा रख रहे हैं और इनको half half हम लोग stitch कर रहे हैं half half मतलब की cm पर हम लोग उसको stitch कर रहे हैं इसको पूरा end तक कर लेना है आपको और दोनों आप में ऐसे ही करना है इससे आपकी finishing जो है वो काफी अच्छी आएगी अब इसको हम cut कर लेते हैं अब देखो इस तरह से आ गया यह हमारा ठीक है अब यह सीधी साइड है तो अब हम देखो इसको उल्टा करेंगे इस तरह से जो नीचे वाला फैबरिक है उसकी जो नीचे वाली यह half inch की जो यह extra clothing है इसको हम बीच में मोड कर half inch जो है उपर वाला भी करके अंदर की तरह फोल्ड करके वहां पे हमने stitch करने है इस तरह से stitch करके आपको वहां पे seam ल यहां पे मैं आपको करके दिखा रही हूं इसको setting करने में थोड़ा सा time लग सकता है आप इसको pin up कर लो pin up करके set हो जाएगा यह pressing कर लो pressing करने से भी set हो जाता है तो इस तरह से set करके हम लोग यहां पे भी एक stitch लगा लेंगे यह बहुत ही simple design है और इतना stylish look देता है यह बहुत जादा stylish look देता है इसको जब हम आप fold कर रहे हो तो बड़े ध्यान से करना है half inch अगर आपने start करा है fold करना तो half inch ही करना है जादा नहीं करना तो उससे जो है हमारा design तोड़ा सा उपर नीचे हो सकता है जो कि हमें नहीं चाहिए होता इसको हम सारा end तक हम लोग stitch कर लेंगे मेरे चैनल पर designer sleeves के बहुत सारे designs हैं जो भी मैं इसमें upload करती हूँ वो बहुत ही different होता है कभी same जैसा upload नहीं करती हूँ तो आपको इस तरह से बहुत सारे ideas मिल जाएंगे designer sleeves के, designer necks के, designer kurtis के तो आप मेरे चैनल को ज़रूर subscribe करें तो जब यह इस तरह से हमारी stitch लग जाएगी ठीक है तो यह हमारी arm ready हो जाएगी फिर इसको बहुत है